नमस्कार दोस्तों, एक तरफ ओलंपियन पहलवान, देश की बेटियां Sakshi Malik, vinesh phogat से लेकर BajrangPunia तक बृजभूषण शरण सिंह की गिरफ्तारी की मांग पर अड़े हैं। लगातार ये गुहार लगा रहे हैं कि उसकी गिरफ्तारी हो। कल ये पहलवान हरिद्वार भी चले गए थे अपने मेडल को बहाने के लिए, लेकिन उन्हें से वहां से समझा बुझाकर वापस लाया गया। लेकिन अब एक दूसरी बड़ी खबर आ जाई है। खबर ये दिल्ली पुलिस के हवाले से, एएनआई के हवाले से, कि दिल्ली पुलिस को बृजभूषण शरण सिंह के मामले में, उन पर लगे आरोपों के मामले में अब तक कोई सपोर्टिव एविडेंस, मतलब मजबूत सबूत नहीं मिले हैं जिसके आधार पर उनकी गिरफ्तारी हो। और ये एएनआई के हवाले से खबर है, दिल्ली पुलिस ने यह खबर दी है। इससे यह बात साफ है कि बृजभूषण शरण सिंह इस पूरे मामले में आसानी से बच सकता है, गिरफ्तारी तो दूर की बात। तो पहले जो दिल्ली पुलिस के हवाले से खबर है इसको सुनिए, और उसके बाद क्या अब रास्ता क्या बचेगा, पहलवान क्या करेंगे, और अगर वाकई दिल्ली पुलिस ने जैसा कहा वैसा ही होता है और अगले पंद्रह दिन में अगर दिल्ली पुलिस अपनी रिपोर्ट, चार्जशीट या फाइनल रिपोर्ट कोर्ट में इसी शक्ल में दाखिल कर देती है तो उसका मतलब क्या होगा, पहलवानों की इस लड़ाई का क्या होगा जो लड़ाई लगातार दिल्ली के जंतर मंतर पर पैंतीस दिन तक लड़ते रहे, जमीन पर भी घसीटा गया और उसके बाद कल हरिद्वार तक चले गए थे और वहां से जब नरेश टिकैत ने उन्हें समझा बुझाकर उनसे मेडल वापस लिया तो उसके बाद नरेश टिकैत जो भारतीय किसान यूनियन के अध्यक्ष हैं, जो बालियान खाप के प्रधान हैं, उन्होंने ऐलान कर दिया है कि एक जून को सोरम में, मुजफ्फरनगर में सोरम के ऐतिहासिक चबूतरे पर सर्व खाप पंचायत होगी और वहां से आगे का रास्ता तय होगा। उन्होंने कहा पहलवानों से पांच दिन के लिए हमें वक्त दीजिए। एक तरफ ये सब और दूसरी तरफ दिल्ली पुलिस की तरफ से आज बड़ी खबर का आना या दिल्ली पुलिस का दावा। पहले सुनिए, एएनआई ने एक बजकर पंद्रह मिनट पर खबर दी है दिल्ली पुलिस के हवाले से, हूबहू अंग्रेजी में है, पढ़ के सुना रहा हूं, हिंदी तर्जुमा उसका साथ में, और उसके बाद कुछ आगे की बात। एएनआई ने जो खबर ज-, जारी की है दिल्ली पुलिस के हवाले से, till now we have not found sufficient evidence to arrest Brij Bhushan Singh. Within fifteen days we will be filing our report in court. Police के हवाले से कहा गया है, टिल नाउ, अब तक हम कोई भी ऐसा सबूत या पर्याप्त सबूत बृजभूषण सिंह के खिलाफ नहीं पाए हैं या नहीं मिला है हमें जो जिसके आधार पर उसकी गिरफ्तारी हो। Within fifteen days we will be filing our report in court. पंद्रह दिन के भीतर हम अपनी रिपोर्ट कोर्ट में दाखिल करेंगे। अगली लाइन है, it could be in the form of chargesheet, ये चार्जशीट के शक्ल में हो सकता है और फाइनल रिपोर्ट या फाइनल रिपोर्ट हो सकता है। फाइनल रिपोर्ट को कई बार क्लोजर रिपोर्ट भी कहते हैं, इसका इसमें बिटवीन द लाइंस भी है। आगे है, there is no supportive evidence to prove wrestlers claim. Wrestlers के दावे को, पहलवानों के दावे को साबित करने के लिए कोई सपोर्टिव एविडेंस नहीं है, या उनके दावे को सही ठहराने के लिए कोई सपोर्टिव एविडेंस नहीं है। यह दिल्ली पुलिस के हवाले से बड़ी खबर आई है। दिल्ली पुलिस का दावा है, कहे एएनआई ने खबर दी। अगली लाइन क्या है? The section of POCSO added in FIR has less than seven years imprisonment. जो पॉक्सो की धाराएं लगी, लगाई गई हैं एफआईआर में, उसमें सिर्फ सात साल से कम की सजा हो सकती है। So investigating, so investigating officer can not proceed with arrest as demanded by the accused. इसलिए जांच अधिकारी बृजभूषण शरण सिंह की गिरफ्तारी नहीं कर सकता जैसा कि मांग कर रहे हैं पहलवान। न तो बृजभूषण शरण सिंह गवाहों को प्रभावित कर रहा है, न ही वो कोई सबूत को डिस्ट्रॉय कर रहा है। Top sources in Delhi, Delhi police, ANI एक बजकर पंद्रह मिनट पर यह बहुत बड़ी खबर है दिल्ली पुलिस के हवाले से। दिल्ली पुलिस के दावे कितना सच है, इसके पीछे दबाव है क्या है, ये विश्लेषण का विषय है और आगे पता चलेगा। ये सबको पता है कि जनवरी में पहली बार जब ये पहलवान बैठे थे तब खेल मंत्रालय की तरफ से कमेटी बनाई गई थी। उस कमेटी में मैरी कॉम की अध्यक्षता में कमेटी बनाई। उस कमेटी ने इन पहलवानों से, खिलाड़ियों से, शिकायतकर्ताओं से बातचीत की, पूछताछ की और उस कमेटी की मंशा पर बहुत सवाल उठे। विस्तार से अभी कुछ हफ्ते पहले इंडियन एक्सप्रेस ने खबर छापी थी कि शिकायतकर्ताओं ने कहा कमेटी का रवैया पहले से ऐसा लग रहा था जैसे बृजभूषण शरण सिंह को कमेटी के ज्यादातर सदस्य बचाना चाहते थे। उसके बाद ये पहलवान फिर जंतर मंतर पर आए। तेईस अप्रैल अगर तारीख मुझे ठीक से याद है, तो उस हिसाब से पैंतीस दिन तक जंतर मंतर पर बैठे, लगातार गुहार लगाते रहे, वीडियो बयान जारी करते रहे, प्रेस कॉन्फ्रेंस करते रहे, गिरफ्तारी की मांग करते रहे और उसी जंतर मंतर पर बैठने के दौरान सुप्रीम कोर्ट भी गए चौथे या पांचवें दिन, और सुप्रीम कोर्ट में इनके जाने के बाद पांचवें छठे दिन जो भी है, सुप्रीम कोर्ट में दूसरी सुनवाई के दिन सुप्रीम कोर्ट के डर से दिल्ली पुलिस ने एफआईआर दर्ज की। उसके पहले दिल्ली पुलिस एफआईआर दर्ज करने लायक भी पूरे मामले को नहीं मानती थी। लेकिन खबर यह भी आई कि एफआईआर में सात लड़कियों ने, जिसमें एक नाबालिग है, शिकायत की और बृजभूषण शरण सिंह पर अलग-अलग मौकों पर यौन उत्पीड़न के आरोप लगाए और वो अलग-अलग मौकों पर अलग-अलग जगहों पर, जिसमें कुश्ती संघ के अध्यक्ष के नाते जो बृजभूषण शरण सिंह, वैसे बीजेपी सांसद के नाते वो उनकी उनको वो कोठी अलॉट है जो अशोका रोड पर है, उनकी कोठी पर और अलग-अलग जगह मैदान में, खेल के मैदान में वार्म अप सत्र के दौरान अलग-अलग मौकों पर छेड़खानी करने या यौन उत्पीड़न करने, बैड टच करने, हग करने या ब्रीदिंग पैटर्न चेक करने के नाम पर चेस्ट पे, छाती पर हाथ लगाने, ब्रेस्ट पर हाथ लगाने, पेट को टच करने, ऐसे बहुत सारे आरोप उस लिखित एफआईआर में है, शिकायत में है, जो इंडियन एक्सप्रेस ने विस्तार से छापा था। उन पीड़िताओं के हवाले से मैंने भी अपने वीडियो में बताया था।
उसके बाद से लगातार बात हो रही थी कि जब पॉक्सो की धाराएं लगी है, पॉक्सो के तहत संगीन आरोप हैं और नाबालिग की तरफ से हैं, तो गिरफ्तारी अब तक क्यों नहीं हो रही? उसका जवाब दिल्ली पुलिस ने अब यह दे दिया कि सात साल से कम वाली धारा लगी है और इसलिए उनकी गिरफ्तारी नहीं हो सकती। और दूसरी चीज, कोई सपोर्टिव एविडेंस नहीं है, जो बहुत बड़ी बात दिल्ली पुलिस ने कह दी कि ये लोग आरोप लगा रहे हैं, इनके आरोपों को साबित करने के लिए, सिद्ध करने के लिए कोई ऐसा सबूत नहीं है। तो इससे एक बात तो साफ है कि बृजभूषण शरण सिंह का कुछ खास बिगड़ने वाला नहीं है, ऐसे भी नहीं बिगड़ रहा है, तभी वो कॉन्फिडेंटली बहुत दावे और बातें कर रहा है। अब यहां से क्या होगा, एक दिन भर यह भी चल रहा है, एक खबर अचानक कहीं से प्लांट हुई या उसकी सच्चाई क्या है उसको लेकर विवाद Twitter पर दोनों पक्ष के लोग लिख रहे हैं कि एक लड़की जो नाबालिग जिसे बताया गया, जिसकी उम्र को लेकर नाबालिग है इसलिए पॉक्सो में मामला दर्ज हुआ, उसको लेकर दावा किसी ताऊ ने कर दिया कि वो नाबालिग नहीं बालिग है। लेकिन फिर उस लड़की के पिता की तरफ से बयान आया कि वो जो ताऊ है जो या जो चाचा है उस वो गलत बोल रहा है, मेरी लड़की नाबालिग है। वो जो बालिग बोल रहा है ताऊ या चाचा, वो गलत बोल रहा है। तो अब ताऊ और चाचा जो भी है उसकी तरफ से बयान जो मीडिया में प्रचारित किया जाने लगा कि वो लड़की चूंकि बालिग है इसलिए पॉक्सो नहीं लगेगा। पिता का कहना कि नहीं मेरी लड़की नाबालिग है और उसके साथ यौन उत्पीड़न हुआ, इसकी जांच अभी होनी है। इन सब के बीच नरेश टिकैत का बयान, इन सब के बीच एक तारीख मतलब कल एक जून को सोरम चबूतरे पर बैठक, और इन सब के बीच यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग की तरफ से एक बयान आया है जिन्होंने ऐतराज जताया है पहलवानों के साथ व्यवहार को, उन्हें जिस तरह से हिरासत में लिया गया उसको लेकर, और उसके बाद एक तरह से ऐतराज जताते हुए कहा है कि 45 दिन के अंदर अगर रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के चुनाव नहीं होते हैं तो डब्ल्यूएफआई को आगे के मैचों के लिए सस्पेंड किया जा सकता है। ये एक बड़ी बात है। रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया का चुनाव नहीं होता है तो सस्पेंड किया जा सकता है, ये उनकी तरफ से कहा गया। और ये भी कहा गया कि पहलवानों के साथ हो रहे व्यवहार और उन्हें हिरासत में लिया जाना गलत है, अब तक की जांच पर भी सवाल उठाया है। इसी में यह भी कहा गया है कि उनके एतराज के बाद भी एक चिंता हुई कि अब यह मामला बाहर भी जा रहा है, लेकिन किसी को कोई फर्क पड़ता है क्या, यह देखने की बात। और अब दिल्ली पुलिस का यह बयान जिसका मैंने जिक्र किया। अब मैं चाहता हूं कि अब सवाल सामने है कि दिल्ली पुलिस जो कह रही है और पहलवान जो कह रहे हैं, इनके बीच में कहीं सच्चाई है क्या? यह साबित कैसे होगा? और दिल्ली पुलिस के रवैये पर सवाल पहले से है, दिल्ली पुलिस कैसे जांच करती है और कैसे कई मामलों में किसी को फंसाकर अंदर भी कर देती है, कई मामलों में क्लीन चिट देती है, या कोई भी राज्य की पुलिस जैसे करती है वो पता है। और हम पहले भी कई बार बात कर चुके हैं, एक ट्वीट पर जुबैर को जैसे पकड़ा गया वो पता है, कैसे दिल्ली में पोस्टर लगाने को लेकर आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं को दबोच लिया गया वो पता है। तो पुलिस का रवैया संदिग्ध रहा है, लेकिन अब दिल्ली पुलिस का ऑन रिकॉर्ड अगर ये कहती है और अगर कहती है कि पंद्रह दिन में हम अपनी रिपोर्ट, फाइनल रिपोर्ट या चार्जशीट कोर्ट में दाखिल कर, कर देंगे जिसमें कोई ऐसा सबूत नहीं है, तो ये देखना होगा कि वो रिपोर्ट में क्या कहती है दिल्ली पुलिस। लेकिन एक बात तय हो गई दिल्ली पुलिस के इस बयान से कि बृजभूषण शरण सिंह की गिरफ्तारी नहीं होगी। अब बात आती है नरेश टिकैत या उन लोगों का, किसान संगठन जो है, किसान यूनियन, उनकी तरफ से भी बहुत सारी चीज़ें, बहुत तीन चार बातें कही गई है। जो संयुक्त किसान मोर्चा है उनकी तरफ से ऐलान किया गया है कि इस लड़ाई को हम आगे बढ़ाएंगे। एसकेएम की मीटिंग होगी सात जून को। उसके पहले उन्होंने कहा है कि पहलवानों के संघर्ष को हम फिर से शुरू करने के लिए दिल्ली पुलिस के साथ बातचीत करेंगे, अन्य प्लेटफॉर्मों के साथ भी समन्वय, सक्रिय समर्थन जारी रखेंगे। और उसके बाद एसकेएम के प्रति संयुक्त किसान मोर्चा, जिसने जिस मोर्चे के कई संगठन जिस मोर्चे का हिस्सा है और जिन्होंने तेरह महीने तक किसानों का आंदोलन किया था, उन, उस मोर्चे की तरफ से भी एक बयान आया है जिसमें यह भी कहा गया है कि एसकेएम के प्रतिनिधि पहलवानों से मिलेंगे और सात जून को पूरी बैठक होगी। पाँच जून को बृजभूषण शरण सिंह के पुतले फेंके जाएंगे, फूके जाएंगे। एक जून को तहसील और जिला स्तर पर विज्ञापन दिए जाएंगे। ये सब उनकी तरफ से कहा गया। नरेश टिकैत ने क्या कहा? चूंकि नरेश टिकैत ही गए थे वहां हरिद्वार, उन्होंने ही झोले में मेडल लिया, उनके घर वो खिलाड़ी फिर वहां से वापस आए और उसके बाद क्या कहा आज नरेश टिकैत ने, वो भी सुनिए।
सुलह मशवरा लेंगे।
तो क्या बड़ा निर्णय लिया जा सकता है सोरम पंचायत?
एक ये तो सरकार बिल्कुल नाश के पीछे लग रही।
आजा बेटा आजा।
एक कुत्ता काट खावे उसका काटा नहीं जाता, उसके इलाज की देखे। ये तो कुत्ते बन रहे, इन्होंने तो ऐसा देख लिया काम, इनकी कितनी शर्म लिहाज कर लो, कुकर ही कर लो, इन्होंने तो ये तो बिल्कुल पागल हो गए। इन्हें समझ में ही नहीं आ रहा क्या हम करें क्या ना। वोट दी लोगों ने, बड़ी अच्छी तरह से सरकार बनाई, और जिस तरह से इन्होंने यू कर दिया, इन महिला पहलवानों के साथ में जितनी बेतुकी जांच थी इन्होंने कर दी। परसों मुंह पे जूता भी लग रहा है, उसमें एक लड़की है वो Sakshi Malik, उसके मुंह पे जूता भी टेक रखा। तो इससे और घिनौना काम क्या हो सके।
अब हद हो चुकी है, क्या लगता है कि परसों पंचायत में आर पार की लड़ाई का निर्णय लिया जाएगा?
अरे नहीं, ये बहुत देखनी बातचीत, ऐसी बात नहीं, सब अच्छे अच्छे समझदार आदमी उसमें आओगे और उसमें वो ली जाके बातचीत में क्या हो सके। हमें यह भी नहीं बात है कि भाई सारा तोड़ फोड़ पे ही रुक के रोड़े में ही उसी में विश्वास रखें। हम शांति के पुजारी है, शांति के तरीके से।
मांग क्या करते हैं आप?
नहीं, मांग तो है बृजभूषण की गिरफ्तारी हो जाए, अपना छुट्टी मांग वो खत्म ही है बस, फिर और क्या है भाई। हम इन्हें बच्चों को मना लेंगे, एक बार उसे उसे जेल में तो पूछा दो सर क्या उसकी कुछ ऐसी हुआ हो रही, इतना बड़ा काम उनने कर रखा। परसों की सोरम की पंचायत रखी जिसमें जुम्मेदार है खाप चौधरी है, और बिरादरी के भी जो जिम्मेदार है, मैं वहाँ से बुलाए गए इसमें।
सभी स्टेटों से।
तो
क्या खिलाड़ी भी उसमें शामिल होंगे चौधरी साहब?
नहीं नहीं नहीं।
नए खिलाड़ी को ले रखे।
चौधरी साहब पाँच दिन का समय है, इतने दिन धरने पर बैठे रहे तीस दिन से ऊपर, इन पाँच दिनों में ऐसा क्या होगा कि सरकार मांगे मान जाएगी?
एक तो है सरकार को भी पाँच दिन का समय मिल जा, अगर सरकार चाह तो इस विवाद का खत्म, ये विवाद खत्म हो सके।
ठीक है साहब, जो ये मेडल हैं ये देश की शान होती है। ये गंगा जी में जो वर्षित करने गए थे वहाँ पे अस्थियाँ वर्षित की जाती है, तो ये जो करने कितना सही मानते हैं आप?
नहीं, एक तो बताऊँ, ये तो इसे गंभीरता मान रहे, गंभीरता तो ले रहे मैं जो हमारे पहलवान हैं, तो उन्होंने इस तरह का कदम बड़े दुख में उठा, पीड़ा है उनकी, उनकी कहीं सुनाई नहीं हो रही।
तो एक तो कल जो महापंचायत होगी उसमें क्या ऐलान होता है वो देखना होगा। महापंचायत तो तेईस तारीख को भी हुई थी महम में, मैं भी गया था उसी महा तेईस या इक्कीस को शायद, इक्कीस को शायद, उस महापंचायत में ही ऐलान हुआ था कि 28 मई को संसद, जो नई संसद है, नया संसद भवन है, वहां हम महिला महापंचायत करेंगे। लेकिन क्या हुआ 28 मई को आपने देखा। अब एक पंचायत कल मुजफ्फरनगर में है, वो भी ऐतिहासिक चबूतरा है, सर्वखाप पंचायत होगी। वहां क्या होगा और उस फैसले से सरकार की सेहत पर क्या फर्क पड़ेगा, यह देखने की बात है। लेकिन पहलवान किसी भी सूरत में अभी अपनी मांगों पर अड़े हैं, बृजभूषण शरण सिंह की गिरफ्तारी की बात कर रहे हैं। अब देख रहा हूं मीडिया का बड़ा तबका, जिसका जिक्र सुबह के वीडियो में भी बताया था, वो लगातार इन पहलवानों को संदिग्ध बनाने, इनकी मंशा संदिग्ध बनाने और ये पहलवान जिस ढंग से मेडल गंगा में बहाने चले गए उसको लेकर बहुत सवाल खड़े कर रहे हैं। सुबह के वीडियो में बताया था, लेकिन अब लगातार सुधीर चौधरी ट्रेंड कर रहे हैं Twitter पर, क्योंकि सुधीर चौधरी ने ही कल अपने वीडियो में पहलवानों को नसीहत देते हुए कह दिया था कि आप मेडल बहाने की बजाय सरकार को दे दो, और साथ में एक आंकड़ा देते हुए कह दिया था कि किसको कितने पैसे मिले। Sakshi Malik को 10 करोड़ मिले, BajrangPunia को 6 करोड़ मिले, vinesh phogat को 5 करोड़ मिले, रेलवे की नौकरी मिले मिली, सैलरी मिलती है, ये सब छोड़ दें और चुनाव लड़ लें। ये नसीहत दी थी सुधीर चौधरी ने। उसको लेकर बहुत सारे लोग आलोचना कर रहे हैं। ये सुधीर चौधरी, ये देवगन, ये गोस्वामी, ये किसका किसका नाम लूं, चोपड़ा, ये वो लोग हैं। इन्हीं में से कुछ लोगों का अभी एक फोटो वायरल हो रहा है कि Amit Shah के सामने कैसे सब थाल सज, सजा है, प्लेट सजा है और लंच या डिनर जो भी कर रहे होंगे, शायद वो नई संसद के उद्घाटन के दिन का होगा, शाम का होगा। ये लोग जो सरकार के लिए दिन रात सरकार के एजेंडे, सरकार के नैरेटिव के हिसाब से काम करते हैं, वो नसीहत दे रहे हैं कि इन खिलाड़ियों को जो पैसा सरकार से मिला वो पैसा वापस करते हैं, जो इनाम राशि मिली वो वापस कर दे, जो नौकरी मिली उससे इस्तीफा दे दे। अरे भाई, जो सरकार ने पैसा दिया वो टैक्स पेयर का पैसा था, वो किसी की बपौती नहीं है। न मोदी जी ने अपनी जेब से दिया, न सुधीर चौधरी ने अपने अकाउंट से ट्रांसफर किया। टैक्स पेयर का पैसा है और उस पर हर टैक्स पेयर ने जो देश में जो टैक्स देता है जिस भी फॉर्म में, और हर आदमी हर तरह से टैक्स देता है, आम आदमी से लेकर खास आदमी इनकम टैक्स तीस परसेंट के स्लैब वाला तक, उसका पैसा है। ये आप कौन होते तय करने वाले कि वो पैसा वापस कर दें और ये कर दें वो कर दें? चूंकि आप चाहते हैं कि उनको किसी भी ढंग से डिस्क्रेडिट करें, तो ये मुहिम एक समानांतर चल रही है। उस मुहिम के खिलाफ हजारों लोग सुधीर चौधरी या चोपड़ा जैसे लोगों की लानत मलामत भी कर रहे हैं, क्योंकि इनका काम ही यही है, इनको यही करना है, कुछ भी हो जाए इन्हें सरकार के साथ खड़े रहना है। सुबह भी मैंने कहा, और कवर फायर देना है सरकार को, ये लोग कर रहे हैं। एक वीडियो भी सुबह वायरल हुआ देर रात, दरअसल वो मैंने वीडियो सुबह के वीडियो में बताया कि कैसे मीनाक्षी लेखी जो केंद्रीय मंत्री हैं, केंद्रीय राज्य मंत्री विदेश मंत्रालय में, कैसे उनसे एक पत्रकार, एक रिपोर्टर सवाल पूछ रही है, पहलवानों से जुड़े सवाल, और वो कैसे भाग रही हैं मिल्खा सिंह की तरह, भागम भाग भागम भाग भागम भाग।
रेसलर्स बैठे हैं उनके लिए क्या कहना चाहेंगी? मैम रेसलर्स बैठे हैं उनके लिए क्या कहेंगी? मैम मैम रेसलर्स अपने मेडल मैम रेसलर्स अपने मेडल बहाने जा रहे हैं उनके बारे में क्या कहेंगे आप?
सुबह के वीडियो मैंने दिखाया था, डेढ़ मिनट का वीडियो है, और भागते हुए इतनी तेजी से दौड़ रही हैं जैसे किसी दौड़ वाली प्रतियोगिता में शामिल है और जाकर गाड़ी में बैठती है।
मैम रेसलर्स अपने मेडल बहा रहे हैं उनके बारे में क्या कहेंगी? कानून नियम प्रक्रिया चल रही है। मैम लेकिन कोई सुनवाई नहीं है प्रधानमंत्री कुछ बोलने के लिए तैयार नहीं है आप महिला सांसद हो।
ये तो स्थिति मंत्रियों की है जो बोलने की कोशिश नहीं करते हैं, या चुप है, या भाग रहे हैं, या सवालों से भाग रहे हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कुछ भी बोलेंगे तो उसका असर क्या होगा।
मैम महिला सांसद होकर आप कुछ बोल क्यों नहीं रही हैं?
पक्ष में तो बोल नहीं सकते, विपक्ष में बोलने से परहेज कर रहे हैं।
तो यहाँ आपने देखा मीनाक्षी लेखी जो है।
लेकिन ये बेशर्म लोग, ये टेलीविजन के चेहरे, ये एंकर, ये सब लोग, ये सरकार के लिए मुनादी करने वाले लोग, ये बेशर्मी का चोला कब का उतार चुके हैं। जो काम सरकार के मंत्री नहीं कर पाते हैं, जहां उन्हें भी शर्म आती है या उनकी मोटी चमड़ी भी उन्हें रोकती है बयान देने से, वहां भी ये सब लोग कूद पड़ते हैं। और उसके बाद सरकार के बचाव में, और जो सरकार की आलोचना करता है उसकी, उसके खिलाफ, उसको डिस्क्रेडिट करने के लिए, उसे संदिग्ध बनाने के लिए, उसकी मंशा पर सवाल उठाने के लिए कूद पड़ते हैं। तो ये कूदे हुए हैं। लेकिन अब इससे जनमानस पर क्या फर्क पड़ेगा, हमें इंतजार करना पड़ेगा। उसके बाद मैं देख रहा हूं बहुत सारे लोगों के जो बयान आ रहे हैं Twitter पर लगातार बयान और सवाल, उन सवालों के साथ अब ये दिल्ली पुलिस का जो ताज़ा ट्वीट है, एएनआई ने ट्वीट किया, दिल्ली पुलिस का जो ताज़ा बयान है, उसके आधार पर देखते हैं कि आगे आने वाले समय में पहलवानों का रुख क्या होता है, उनकी तरफ से जवाब क्या आता है, और जो एक नई कंट्रोवर्सी बालिग और नाबालिग की चल रही है। इस बीच बृजभूषण शरण सिंह ने भी एएनआई को ही बयान दिया। एएनआई सबका प्रिय, सबकी प्रिय एजेंसी है। उसने कहा है कि मैंने कहा था अगर एक भी आरोप मेरे ऊपर साबित हो जाएगा मैं स्वयं फांसी पर लटक जाऊंगा। आज भी उसी बात पर कायम हूं, चार महीने हो गए मेरी फांसी चाहते हैं, लेकिन सरकार मुझे फांसी नहीं दे रही है, तो वो अपना मेडल लेकर गंगा में बहाने जा रहे हैं। मुझ पर आरोप लगाने वालों, गंगा में मेडल बहाने से बृजभूषण को फांसी नहीं मिलेगी, तुम्हारे सबूत पास सबूत है तो न्यायालय में जाओ, न्यायालय मुझे फांसी देगा, मुझे वो स्वीकार है। ये बाराबंकी में कहा, शायद कल रात, कल का है कब का है पता नहीं, Twitter पर भी देखा। तो वो बयान लगातार बृजभूषण शरण सिंह दे रहा है। बृजभूषण शरण सिंह को पता है कि उसकी गिरफ्तारी नहीं होगी, उसकी बहुत सारी वजह हो सकती है। एक बड़ी वजह बीजेपी का वो सांसद जिस सांसद से बीजेपी को बहुत कुछ हासिल होगा 2024 के चुनाव में, बहुत अहम है बृजभूषण शरण सिंह का बीजेपी के साथ होना, पांच सात दस सीटों पर असर, जिसको वीडियो में मैं बार बार कह चुका हूं। फिलहाल अब इस वीडियो को यहीं खत्म करते हैं। दिल्ली पुलिस के इस बयान से पुलिस का रवैया तो पता चल गया। अब पुलिस के पास क्या सबूत है, नहीं है, जो पुलिस का दावा है उस दावे का काउंटर पहलवानों के पास क्या है, ये जानने के लिए हमें पहलवानों की प्रतिक्रिया का इंतजार रहेगा। फिलहाल इस वीडियो को खत्म करते हैं, फिर मुलाकात होगी। नमस्कार।